इंडिया कॉंप्लिकेटिंग नहीं है साथ, बड़ा सहज सुभाव है इंडिया का, महासागर वाला है साथ, सब कुछ समा जाता है, मजहब हो, धर्म हो, जाती हो, कौम हो, कोई हो, लेकिन इसको जब तालाब बनाने की आप कोशिश करते हैं, तो महासागर तालाब नहीं बनन आने वाला, असल में कई वर्ष पुर्व भी देखा इस देश में, आज भी देख रहे हैं, जब बहुत बड़ी सत्ता आती है न, तो कई ख्यालात आते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, और कुछ लगता है जिसको हम कहते हैं, लोए स्टांडिंग प्रू, मैं और मेरी कलीग, सिनिर कलीग जया जी, हम लोग बात कर रहेते, इतने पावर का करोगे क्या, कम है क्या, इतने राजियों में सरकार है, केंडर में सरकार है, 303 का पहाउमत है, उसके बावजूद, अगर किसी निर्वाचित सरकार को, ले करके ये आपकी प्रूनाली हो, कारे प्रूनाली हो, जहां कि सुप्रीम को ग्यारा मई को सुप्रीम कोर्ट का आफजर्वेशन हुआ मेरे कई कलिक कह चुक्त है। संबाबता हमारे हमारी सरकार ने सोचा होगा कि वेकेशन में जाने से पुर्व उनको कुछ ऐसा पकड़ा दो कि अवकाश में भी वो सोचते रहे हैं इसके बारे में तो उन्होंने 19 मैं को ये ओडिनेस ले करके आए अब जजों का काम था कि इस पर लगातार सोचते रहे हैं न चाहता था मानिय सभापती महद है डाइवर्सिटी शब्द का बहुत जिक्र करते हैं हम सब उसमें रिजोइस करते हैं हमारी प्राइड है वो लेकिन एक मंत्री महोदिया डाइवर्सिटी बोलते बोल गए कि इंडिया इस कॉंप्लिकेटेड सर बचपन से लेके आज तक इंडिया कॉंप्लिकेटेड नहीं लगा कभी ये रिकॉर्ड में है परलेमेंट के इसलिए मेरी चिंता है इंडिया कॉंप्लिकेटेड नहीं है सर बड़ा सहज सुभाव है इंडिया का महासागर वाला है सर सब कुछ समा जाता है मजहब हो धर्म हो जाती हो कौम हो कोई हो लेकिन इसको जब तालाब बनाने की आप कोशिश करते हैं, तो महासागर तालाब नहीं बनना चाहता हूँ. Sir, for all those friends, बड़ी अच्छे ची बात कहीं, इक्वी डिस्टेंस. Sir, इक्वी डिस्टेंस का मतलब होता है, नूट्रालिटी. जब चुहे की पूच पे हाथी का पाउँ पढ़ा हो, तो नूट्रालिटी उस चुहे से पूचिए को उसको कैसा लग रहा है. तो मैं समझता हूँ, इसलिए सरे एक शेर आर्ज किया है, आज बड़े शेर पढ़े गया हैं, सुधान सुजी ने पढ़ा, तो मैं भी एक अर्ज करता हूँ सरु, ये परोज के मुल्क से आया है, तुम तकल्लुफ को भी इखलास समझते हो फराज, तुम तकल्लुफ को भी इखलास, इखलास मतलब ट्रू फरेंशिप, तुम तकल्लुफ को भी इखलास समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं है हर कोई हाथ में लाने वाला आपकी पेशे नज़र हैं तो मैं ये कहना चाह रहा था सर एक चीज और मुझे बहुरी अच्छी लगी उस दिन हमारे मान्य ग्रीमंत्री जी ने जवाला नहरू जी को कोट किया एक पल को मुझे को लगा कि इस शांती वन में अस्थियां कसमसा गई होंगी ये हुआ क्या ये हुआ क्या फिर अम्बेदकर साब को भी कोट किया राजा जी को कोट किया उन्होंने करहिया लाल मानिक लाल मुन्शी को कोट नहीं किया H.V. कामत को कोट नहीं किया जो शायद जादा उनके पक्ष में तरका जाता है सर्थ बिश्विद्याले में बढ़ाता हूँ तो पिएजडी के स्टूडेंट्स को साइटेशन हम लोग सिखाते हैं इसको कहते हैं एथिकल साइटेशन एथिकल साइटेशन में ये नहीं होता है कि सेमी कोलोन के बाद का ले लिया और शुरू वाला छोड़ दिया उदाहरन के लिए कहता हूँ कि आज तक इस दुनिया में सबको लगता है इस देश में कि मार्क्स ने कहा था कि धर्म अफीम है इसलिए कहता हूँ इसलिए ये नहीं है और मार्क्स को कह दिया कि धंग विरोधी था सब मैं इसलिए कहता हूं साइटेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बहराल जवाहलाल जी की अस्तियों को मज़ा आया होगा जहां तक मुझको लगता है शांती बन में सब यह मूलता मैं इसलिए नहीं कहता कि मैं बीजेपी क कारे पनाली का विरोधी यह सर वो एक पूलिटिकल रियालिटी हैं हम भी पूलिटिकल रियालिटी हैं हम कि शत्रुता की जुबान से हमें एक दूसरे को संबुधन नहीं करना चाहिए ना सदन मेंना स सदन के बाहर साहब हम इंडियन मुझाहिदین नहीं है साहब हम इस इंडिया कंप्री नहीं है हम वह भारत वर्ष हैं जिसको महासागर मेंने कहा और उस महासागर में आप भी हैं आम भी हैं हम और आप एक दुसरे की कीमत पर नहीं है तो सर में ये कहना चाहता था कि ये प्रतिगामी बिल है सर आपको घंटी नहीं बजाना परेगा का मैं प्रामिस करता हूँ पक्का उसी में खतम कर दूंगा सा प्रतिकामी में ने क्यों कहा दुनिया देख रही कि हम कितना प्रोग्रेसिव लेसलेशन ला रहे हैं सा ये मुझे जो चिंता इसमें ये हो रही है कि मानिय सर वो चिन्याले ने एक निरने दिया सर कुछ सोच के दिया होगा ना आप अक्सर कहते हैं कि नहरू नहीं चाहते थे अरे नहरू छपपन में नहीं चाहते थे सर सथ वर्ष बीट गया है हकीकत नहीं बदलती क्या नहरू के टाइम में हम सारजनिक छेत्रों में कितना ध्यान देते थे और आज हम बैचने पे ध्यान दे रहे हैं यह फरकाया है नँ सर चुकि, यह फरकाया है तो हर हर हकेकत में फरक होता है 56 की दिल्ली और आज की दिल्ली वही नहीं है सर सर मैं तो techniques के जिरिवाल जी का बिल ही नहीं मानता हूँ मैं तो ये मांगता हूँ कि सर अगर ये प्रियोग सफल हुआ अगर सापने रस्ता देख लिया तो कल को उन पर भी गाज गिरेगी जो हाज neutrality और एक्वीडिस्टेंट के नाम पर नजने का का सोच रहे हैं सर हम तब भी आपके साथ होंगे ये तो guarantee है सर हमारे पास तो इविकल्पी नहीं है परेशान हतास लोगों के पक्ष में ख़़ा होना हम तो कश्मीर चल रहा था उस वक्त आम आदमी पाटी ने कोई और पोजीशन लिया था आज उनको समझ में आ रहा होगा कि क्यों उस वक्त वो पोजीशन लिया और आज मैं ये कह रहा हूँ कि कल को किसी राजी के साथ होगा हम आपके साथ होगा सर सप्रेशन और पावर को लेकर के मेरे कई कली कह चुक है मैं कुछ नहीं कहना चाहता बस ये तीन चीज़ कहूंगा सर अगर बिरोक्रेट्स मिनिस्टर को उत्तरदाई नहीं है सर ये अराजक्ता को जन्म नहीं देगी क्या हूँ मैं दिल्ली के जन्ता अगर मैं दिल्ली सरकार हूँ मैं दिल्ली की जन्ता के लिए उत्तरदाई हूँ ये सर राघव कह रहे थे अगर कोई भी संगती कहीं आती है LG साहब के पास जाओ सर वो चुनाओ जी ते हैं हलाकि मैं जानता हूँ इस देश में गवर्नर्स और लेटिनन गवर्नर्स की भूमीका में विस्तार हो गया अब तो राज्यों के नाम बदल दे रहे हैं सर आपकी मुस्कुराहाटिंग गित कर रही है मैं ये कहना चाह रहा था सर और मैं समझता हूँ कि ये बात मैं कह करके और तू थाटी नाइन डबल ए के बारे में जो बात है कही गई है मैं उसको दुहराना नहीं चाहता सिर्फ मैं एक चीज़ पर आऊंगा कोरम सर ये कमाल का कोरम हुआ तीन में से दो होंगे मुख्यमंत्री बेचारा चेयरमन है बहुत अच्छी बात कही उन्होंने चेयरमन विदाउट चेयर मुख्यमंत्री चेयरमन है वो अगर दो मिनिट लेट भी पहुंचेंगे तो कोरम डिसाइड कर लेगा क्या करना है दिल्ली के लिए सर इट इस नॉट कोरम इट इस अच्छी अन्स्टूमेंट तो डेसिमेट अच्छी आइडिया आफ एलेक्टेज गवर्नमेंट सर एलेक्ट बास सर घंटी बद वजाईए केशव राओजी के श्रिणी में डेर दो मिनट और ले लूँगा सर एक सोल डिस्क्रेशन का मामला आया है सोल डिस्क्रेशन और यह मैं आग्रह करूँगा मानियत लिए मंत्री जीसे हमारी महामहिम रास्टपती के लिए भी जो संदर्व आते हैं ना आत्मा विहीं डिस्क्रेशन सर यह यह उसमें नहीं फिट बैठता है सर एक और चीज़ मैं अभी कल गुगल कर रहा था सर फेडरलिजम पर दो बहुत महत्पुन कोट मिले इंट्रेस्टिंग लोगों की एक चंद्रबाबु नाइडू जी का एक नवीन पटना एक जी का वो कोट मैं पढ़ना नहीं चाहता हूँ बस मैं बता देना चाहता हूँ आकरी सर यह यह पेशे नजर तमाम लोगों के जो कहते हैं अपील करते हैं कि साहब मदद करो इस बिल पे तो दुस्यान जी कहके गए थे कि उनकी अपील है कि हम उनकी मदद करें चाकू की पसलियों से गुजारिश दो देगी है सर यह चाकू पसलियों से कह रही है हमारी मदद करो सर यह आसान मामला नहीं है जैहिं सर इला